बोचपुरी सुपरस्टार पवन सिंग सावन का एलबुम लेकर आ रहे हैं जी हाँ इस सावन के एलबुम में क्या खास बात है क्यूं ये सबसे अलग होने वाला है तो आए हम आपको बताते हैं इस सावन के एलबुम में जो पवन सिंग गाना लेकर आ रहे हैं काफी मिलोडियस है पहली बात तो देश भक्ती से भरपूर रहेगा ये गाना और दूसरी बात इस गाने को लेकर पवन सिंग पहले से काफी संजीदा है लोग ये कह रहे हैं कि खेसारी का गाना आ चुका है ल क्योंकि इस गाने को लेकर पवन सिंग अलरीडी मीडिया में बज बनाना ही चाहते हैं। वैसे अगर आपने पिछली बार का पवन सिंग का सावन का अलबम देखा होगा तो वहाँ चाननी सिंग ने उनका साथ दिया था तो यहाँ पर इनका साथ डिमपल सिंग देती नज़र आएंगी तो आपको बता दे पिछली बार के अलबम में महादेव बने थे पवन सिंग इ पिछली बार के एलबम में तो पवन सिंग जो गाना था आज भी लोगों के जुबा पर है आज भी पवन सिंग के कुछ बहतरीन सावन के गानों में उसका नाम लिया जाता है कावड उठाएंगे और कुछ इसी तरह से वीडियो बनाया गया है पवन सिंग का वैसे ये वीडियो रिकॉर्डिंग काफी पहले हो चुकी थी न रिलीज करने की वज़े सिर्फ एक है कि पवन सिंग ये चाहते हैं जैसे ही सावन शुरू हो या रिके शावन शुरू होने के दो दिन पहले ही पवन सिंग इस गाने को रिलीस करना चाहते है वैसे पवन सिंग के काफी जो फैंस हैं उनके पुराने गानों से ही खुश है उनका ये कहना है अगर पवन सिंग इस बार नहीं भी लेकर आते हैं कोई सावन का या बोल बमगीत तो हम पुराने से काम इसले चला लेंगे कि वो गाने एवरग्रीन है ये भी परवन सिंग के लिए किसी कॉंपलिमेंट से कम नहीं है पैसे बता दे निराश होने की जरूरत नहीं है आपने तो देखे ही होंगे कई क्लिपिंग जिम्हां पर पवन सिंग शूटिंग करते नजर आ रहे हैं साथ ही साथ जब पवन सिंग अपने कई वीडियो जानों की अलबम की शूटिंग कर सकते हैं तो शावन का समय तो उनके लिए सबसे बड़ा पर्व है तो उसकी शूटिंग क्यों नहीं करेंगे वैसे पवन सिंग ने बहुत पहले ही इसकी शूटिंग कर ले थी वो तो सबने उन्हें गवेरिवा वस्त्र में देखा ही होगा तो अब ये खबर आ रही है कि पवन सिंग जल्द ही रिलीज कर सकते हैं अपने सावन के अल्बम के गीतों को भोचपीरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्किन में गूले